Hello friend, welcome back to AC trading Gyan. तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं birlasoft share का टेक्निकल एनालिसिस, साथ ही में हम बताएंगे इसके फंडामेंटल एनालिसिस भी। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी स्टॉक का जो प्राइस है तीन सौ इक्कीस रुपये चल रहा है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है तीन सौ इक्कीस रुपये के प्राइस पॉइंट पे अभी स्टॉक यहाँ पर चलता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। आपके सामने जो चार्ट मैंने यहाँ पर प्रेजेंट किया है birlasoft स्टॉक का, ये जो चार्ट है यह है डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट करते हुए आपको दिखाई दे रही है। तो फ्रेंड यहाँ पर हम बताएंगे आपको किस तरीके का ट्रेंड चल रहा है और क्या इसके अंदर आगे सिनेरियो निकल करके आ रहा है, कहां पर बाइंग करके आप क्या टारगेट और क्या स्टॉप लॉस रख सकते हैं, सारी चीजें डिस्कस करने वाले इसी वीडियो में। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा इस वाले लेवल से स्टॉक ने एंट्री की इस रेंज में और यहाँ पर हमें डाउन ट्रेंड दिखाई दिया। देखिए स्टॉक नीचे की तरफ आया यहाँ पे और उसके बाद नीचे जो हमारी सपोर्ट लाइन है इस लाइन को टच करने के बाद स्टॉक हमें ऊपर जाता हुआ यहाँ पर दिखाई दे देता है। ये देखिएगा यहाँ से स्टॉक ऊपर जाने के बाद स्टॉक में हो जाती है फिर से गिरावट और ये गिरावट स्टॉक को फिर नीचे लेकर के आती है और नीचे कहाँ तक लाई है तो एग्जैक्ट हमारी जो सपोर्ट लाइन है वहाँ तक हमें गिरावट देखने को मिल जाती है। इसके बाद इसमें आता है रिवर्सल, रिवर्सल स्टॉक को ऊपर तक लेकर के जाता है और स्टॉक तेजी से ऊपर की तरफ जाता हुआ हमें यहाँ पर दिखाई देता है। यहाँ से स्टॉक फिर गिरावट दिखाता है और गिरावट के साथ स्टॉक आता है फिर से नीचे, जो कि नीचे की सपोर्ट लाइन को यहाँ पर टच करता है। साथ ही में अगर हम बात करें तो यहाँ पे डाउन ट्रेंड जो था वो साइडवेज में कन्वर्ट होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। यहाँ से देखिए स्टॉक ऊपर गया और ऊपर यहाँ पर क्या किया इसने ब्रेकआउट दिया, लेकिन ये ब्रेकआउट सस्टेन नहीं कर पाता। देखिएगा यहाँ पर स्टॉक जाता है और यहाँ पे हमारा डाउन ट्रेंड खत्म होता है, स्टॉक नीचे लोड करके आता है, नीचे आता है। तो अब जब ये नीचे आया तो यहाँ पे हम मानेंगे इसका देखिए ब्रेकडाउन, ये यहाँ से स्टॉक नीचे की तरफ उतरता है। अब सपोर्ट लिया जा रहा है वापस नीचे तीन सौ इक्कीस रुपए के अराउंड, मतलब अभी जहाँ पे स्टॉक का प्राइस चल रहा है इसके आसपास यहाँ पर सपोर्ट लिया जा रहा है। यहाँ पर सपोर्ट लिया जाता है, हल्का सा एक कैंडल नीचे जाता है, स्टॉक में ऊपर की तरफ तेजी आती हुई हमें यहाँ पर दिखाई देती है। फिर से स्टॉक करेक्शन होता है, वापस देखिए अब यहाँ पर एग्जैक्ट लेवल पे क्या किया इसने, नीचे जो हमारी सपोर्ट लाइन है वहाँ पर सपोर्ट ले लिया। फिर से स्टॉक ऊपर की तरफ तेजी से यहाँ पर चलता हुआ आपको दिखाई दिया है, रेजिस्टेंस करने की कोशिश की, यहाँ पे देखिएगा सिर्फ एक पॉइंट पर रेजिस्टेंस की कोशिश नहीं हुई, यहाँ पे इस वाले कैंडल ने भी रेजिस्टेंस करने की कोशिश की थी, लेकिन इन्वर्टेड हैमर बना और साथ ही में स्टॉक नीचे की तरफ गया। वापस से आप सपोर्ट देखेंगे तो एग्जैक्ट लेवल पे आपको सपोर्ट दिखाई देगा। तो फ्रेंड ये जो डाउन ट्रेंड चल करके आ रहा था यहाँ पर साइडवेज में किस तरह कन्वर्ट हुआ ये मैंने आपको यहाँ पर बताया है। और साइडवेज में कन्वर्ट होने के बाद सपोर्ट और रेजिस्टेंस की लाइन यहाँ पर बन चुकी है। ये आपकी सपोर्ट लाइन है जो कि नीचे की तरफ बनते हुए आपको दिखाई दे रही है। ये देखिएगा ये भी है आपका सपोर्ट लाइन नीचे की तरफ और ये भी है आपकी सपोर्ट लाइन, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ से स्टॉक चलना स्टार्ट करता है, लेकिन चलते चलते स्टॉक वापस से क्या हुआ है, रेड कलर की कैंडल यहाँ पर बनी है। ये रेड कलर की कैंडल बनने का कारण है ये रिटेस्टिंग करेगा लेवल को। ये देखिए स्टॉक यहाँ से ऊपर की तरफ गया है, बिल्कुल कोई शक नहीं इसमें, लेकिन यहाँ पर रिटेस्टिंग हो सकती है इस लेवल के हमारे।
ये देखिए रिटेस्टिंग करेगा, फिर सपोर्ट जो है इस सपोर्ट पे आप बाइंग कर सकते हैं एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ। तो फ्रेंड मैं आपको रिकमेंड करूंगा तीन सौ बीस रुपये के स्टॉप क्या पे तीन सौ बीस रुपये के प्राइस पॉइंट पे यहाँ पर आप स्टॉक को क्या कर सकते हैं, बाइंग कर सकते हैं। अगर आप बाइंग करेंगे तो टारगेट क्या रखेंगे, टारगेट आपका रहेगा यहाँ पर ऊपर का लेवल जो कि हमारा तीन सौ पचास के ऊपर निकल करके आता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा तीन सौ पचास रुपये के टारगेट के लिए आप यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर 320 पे बाइंग करेंगे, 350 का टारगेट रखेंगे, 30 पॉइंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है टारगेट। तो नीचे की तरफ स्टॉप लॉस क्या होगा, तो स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें, यदि आप नीचे की तरफ स्टॉप लॉस रखेंगे तो स्टॉप लॉस यहाँ पर बहुत छोटा मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूँ, क्योंकि आपकी जो बाइंग है 320 315 के बीच में होने वाली है। तो नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो स्टॉक जो है आपको ज़्यादा नीचे अगर जाता हुआ दिखाई देता है तो नीचे जो ये लाइन निकल करके आ रही है, ये सपोर्ट जो है ये ब्रेक हो जाएगा। और ये सपोर्ट अगर ब्रेक होता है तो आपको क्या करना है, स्टॉप लॉस ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है। अगर आप 320 पे बाइंग करते हैं, 310 रुपये का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रख के आप इसके अंदर एंट्री कर सकते हैं। खोने के लिए आपके पास 10 रुपये का स्टॉप लॉस है और पाने के लिए 30 पॉइंट का आपके पास टारगेट है। तो फ्रेंड थ्री रेशो वन का यहाँ पे रिस्क रिवार्ड रेशो आपको दिखाई दे रहा है। इसके साथ अगर हम बात करें तो अब इसके फंडामेंटल डिस्कस कर लेते हैं। ये थी मेरी एनालिसिस। अब मैं आपको बताऊंगा एनालिस्ट जो है, एक्सपर्ट एनालिस्ट इसके ऊपर क्या राय निकल करके आ रही है। तो फ्रेंड यहाँ पर देखेंगे एनालिस्ट की रेटिंग निकल करके आ रही है। इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो 90% एनालिस्ट सजेस्ट करते हैं आपको स्टॉक के अंदर एंट्री करना चाहिए। 10 एनालिस्ट की कवरेज यहाँ पर आपको दिखाई देती है। 90% एनालिस्ट यहाँ पर क्या करते हैं, सजेस्ट करते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखेंगे ये तो हो गया का फोरकास्टिंग का डाटा। यदि साथ ही में बात करें इंसेंट्रिक वैल्यू क्या निकल करके आ रही है, current price is less than the intrinsic value बताया जा रहा है। मतलब अभी जो मार्केट में प्राइस चल रहा है स्टॉक का वो इसकी मार्केट वैल्यू सस्ता चल रहा है, मतलब आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। बात करें एफडी के कंपेयर में रिटर्न की, तो एफडी के कंपेयर में यहाँ पे अच्छे रिटर्न प्रोवाइड करवाए हैं और आगे भी फ्यूचर में करवाने का इसके अंदर पोटेंशियल मुझे दिखाई देता है। बात करें डिविडेंड की, तो स्टॉक स्टॉक ऑफर करता है अच्छा खासा डिविडेंड भी। फिर यहाँ पर आपको डिविडेंड भी देखने को मिल जाएगा। यदि आप यहाँ पर डिविडेंड के लिए एंट्री करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो भी आपको यहाँ पर बेनिफिट देखने को मिल जाएगा। बात करें एंट्री पॉइंट की, तो यहाँ पर बताया जा रहा है good time to consider as stock is not in overbought zone. Overbought zone में नहीं है, आप इसके अंदर बाइंग बिल्कुल कर सकते हैं। रेड फ्लैग यहाँ पर फाउंड होता है क्या? नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग गिरवी नहीं रखी है, stock A S M G S M listed भी नहीं है, आप इसके अंदर वी टी एस टी भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर आप समझ गए होंगे, सारी चीज़ें यहाँ पे पॉजिटिव दिखाई दी है। अब मैं आपको इसके फाइनेंशियल भी डिस्कस करके बताना चाहूँगा। यहाँ पर देखिएगा फ्रेंड फाइनेंशियल आपके सामने लगा दिए हैं। यहाँ पर अगर देखेंगे lower than industry revenue growth दिखाई दिया है, डिक्रीज हुआ है मार्केट शेयर में, दोनों चीज़ नेगेटिव होने के बावजूद स्टॉक के अंदर पांच चीज़ें इधर पॉजिटिव हमें दिखाई दी है। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर मुझे जो दिखाई दे रही है, ये देखिए third point, higher than industry net income, मतलब यहाँ पर मैं कर्सर चला रहा हूँ, यहाँ पे आप देखिए हायर देन इंडस्ट्री नेट इनकम, मतलब यहाँ पर अच्छी नेट इनकम के अंदर ग्रोथ होते हुए हमें दिखाई दे रही है। अब हम कंपेयर भी करेंगे रेवेन्यू वगैरह सारी चीज़ें किस तरीके से निकल करके आ रहे हैं। तो पिछले चार साल में अगर हम बात करें टोटल रेवेन्यू की तो किस तरीके से इंक्रीज हुआ यहाँ पर आप देखिएगा। यहाँ पर देखेंगे यदि आप तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा, ये देखिए छब्बीस सौ इक्यावन रुपये दो हज़ार उन्नीस में टोटल रेवेन्यू था, जो कि बढ़ के तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस हुआ। उसके बाद फिर बढ़ के पैंतीस सौ चौहत्तर और ज़्यादा बढ़ के इकतालीस सौ छियानवे। टोटल रेवेन्यू अच्छा खासा बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। नेट इनकम में किस तरीके की बढ़त हो रही है उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड देखिएगा नेट इनकम किस तरीके से बढ़ रही है, तो नेट इनकम 289 करोड़ से बढ़ के घट के सॉरी 224 करोड़ यहाँ पे घटी है 2020 में। कोविड क्राइसिस का टाइम था, उस समय यहाँ पे इनकम इसकी घटती हुई दिखाई दी। उसके बाद इनकम बढ़ती है 320 और भी ज़्यादा इनकम बढ़ती हुई दिखाई दी है तीन सौ तिरसठ करोड़ रुपए की। तो ऑल ओवर देखा जाए नेट इनकम के अंदर हमें यहाँ पर प्रॉफिट में कंपनी दिखाई दे रही है। यदि हम देखें इसका होल्डिंग पैटर्न तो किस तरह की होल्डिंग इसमें निकल करके आ रही है उस पर कर लेते हैं डिस्कस। यहाँ पर देखिए इंस्टीट्यूशन होल्डिंग के अंदर अगर बात करें तो इंक्रीज हुआ है किसमें, टोटल रिटेल होल्डिंग के अंदर। यहाँ पे इंक्रीज लिखा है लेकिन साइन नेगेटिव बना हुआ है, जबकि यहाँ पे इंक्रीज हुआ है मतलब ये साइन ग्रीन होना चाहिए। यहाँ पे देखेंगे लास्ट थ्री मंथ में रिटेल की होल्डिंग क्या हुई है, इंक्रीज हुई है वन पॉइंट फाइव फोर से। साथ ही में लो प्लेस प्रमोटर होल्डिंग है, प्लेस प्रमोटर होल्डिंग कुछ भी नहीं, एफ आई आई की होल्डिंग कांस्टेंट है, प्रमोटर की होल्डिंग भी यहाँ पर कांस्टेंट आपको दिखाई देगी। ये देखिएगा प्रमोटर की जो होल्डिंग्स है वो अनप्लेस्ड है, यहाँ पर forty point three two percent की होल्डिंग है और टोटल अनप्लेस्ड मतलब गिरवी कुछ भी नहीं रखा है। यहाँ पर आप देखेंगे म्यूचुअल फंड की जो होल्डिंग है eighteen point two four percent है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग two point eight eight percent की हमें दिखाई दे रही है, एफ आई आई की जो होल्डिंग है फिफ्टीन पॉइंट टू फोर परसेंट है और रिटेल एंड अदर की बात करें तो यहाँ पर sixteen point zero six percent retail investor है और अदर पार्टी seven point two six percent भी हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो ऑल ओवर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो सही निकल के आ रहा है होल्डिंग पैटर्न। यहाँ पर सब चीज़ें देखी जाए तो मुझे पॉजिटिव ही दिखाई दे रही है। ऑल ओवर अगर देखा जाए यहाँ फोरकास्टिंग का डाटा मैंने आपको बताया था, फोरकास्टिंग में भी नाइन्टी परसेंट एनालिसिस आपको सजेस्ट करते हैं बाइंग की पोजीशन के लिए। तो फ्रेंड birlasoft के अंदर आप पोजीशन बना सकते हैं, अच्छा इसके अंदर सिनेरियो बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर चार्ट आपने प्रेजेंट कर दिया, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आपके बाइंग लेवल तीन सौ बीस रुपये, टारगेट तीन सौ पचास रुपये और नीचे की तरफ स्टॉप लॉस तीन सौ दस रुपये लेकर के आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये था birlasoft share को लेकर के टेक्निकल व्यू और फंडामेंटल व्यू। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.